आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं क्लास 11 का हिस्ट्री का चैप्टर सेवन, जिसका नाम है बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं। तो बेसिकली आज के इस चैप्टर के हमारे दो मेन टॉपिक हैं, जिसमें हम जानेंगे सोलहवीं शताब्दी के दौरान महिलाओं की स्थिति, ठीक है, और दूसरा हमारा टॉपिक होगा, एक सेकेंड, रोमन और इस्लामी वास्तुकला में, सॉरी रोमन नहीं, इटली और इस्लामी वास्तुकला में क्या अंतर है उसके बारे में। तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है सोलहवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति, उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न पॉइंट क्या आता है महिलाओं की स्थिति के बारे में, एक मिनट, हाँ, सबसे पहला पॉइंट है महिला को कारोबार में परामर्श आदि देने का अधिकार नहीं था। यानी कि मान लीजिए एक घर है, ठीक है, उस घर में कोई व्यापार वगैरह होता है, ठीक है, या कोई शॉप है, कोई किसी चीज़ का, किसी माल का व्यापार करता है, तो उसमें उसकी पत्नी को, चाहे वो माँ हो चाहे पत्नी हो या बहन हो, किसी को भी जो व्यापार करता है उसके घर से उसको सलाह देने का कोई भी अधिकार नहीं था, ठीक है। दहेज का प्रबंध न होने के कारण लड़कियों को भिक्षुणी बना दिया जाता है, यानी कि समाज की जो रीत थी वो कुछ इतनी जकड़ी हुई थी कि अगर कोई बंदा दहेज नहीं देता था या उसका बाप दहेज देने के लायक नहीं होता था तो लड़कियों को भिक्षुणी यानी कि भिखारिन बना दिया जाता था और उनसे मंग भीख मंगवाई जाती थी घरों घर, ठीक है। उसके बाद है कि सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी कम थी, यानी कि सा, सार्वजनिक जीवन में देखें तो महिलाओं की भागीदारी बहुत कम थी। क्यों? सिंपल सी बात है, कारोबार में अगर उन्हें परामर्श नहीं देने दिया जा रहा है, बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है, केवल घर के काम करवाए जा रहे हैं, वही प्रताड़ित करके सोशल मतलब कि उन पे मतलब कि उन पे शोषण किया जा रहा है, तो सिंपल सी बात है कि सार्वजनिक जीवन में भी महिलाओं की भागीदारी कम थी, ठीक है। व्यापारी परिवार में महिलाओं को दुकानों को चलाने का अधिकार था, यानी कि कुछ महिलाएं थीं जो कि व्यापार कुछ महिलाएं थीं जो कि व्यापारिक परिवारों से संबंधित रखती थीं, उनको दुकान चलाने का अधिकार था, वो भी कम मात्रा में, ठीक है। उसके बाद है कुछ महिलाओं ने बौद्धिक रूप से रचनात्मक कार्य जैसे वेनिस निवासी कसांद्रा फेदले जो यूनानी और लातिनी भाषा की विद्वान थी, यानी कि वहाँ उस समय देखा जाए तो कुछ महिलाओं ने अपनी बौद्धिक रचनात्मक कार्य से अपने आप को समाज में एक स्थान प्राप्त किया था, जैसे आंसर के तौर पे वेनिस निवासी कसांद्रा फेदले जो कि एक यूनानी और लातिनी भाषा की विद्वान थी, ठीक है। फिर दूसरा है मंटुआ की मार्चिसा इसाबेल दी इस्ते, यानी कि मंटुआ की एक स्त्री जिसका नाम है मार्चिसा इसाबेला दी इस्ते, जिन्होंने अपने पति की अनुपस्थिति में अपने राज्य पर शासन किया था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एक तो जो व्यापारी महिलाएं थीं और जो पढ़ी लिखी महिलाएं थीं उनका आदर तो किया जाता था, लेकिन वहीं ज़्यादातर स्त्रियों के साथ में शोषण किया जा रहा था, ठीक है। तो आपको पता चला कि सोलहवीं शताब्दी के दौरान महिलाओं की स्थिति क्या रही थी, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं आज के लास्ट टॉपिक की, वो ये है इटली और इस्लामी वास्तुकला में अंतर। तो सबसे पहले हम जानेंगे इटली की वास्तुकला के बारे में। तो पार्ट मतलब कि पॉइंट फर्स्ट है हमारा इटली की वास्तुकला। तो देखिए, पंद्रहवीं शताब्दी में रोम के शहर के पुनरुद्धार के साथ इतालवी वास्तुकला विकसित हुई। यानी कि पंद्रहवीं शताब्दी में रोम के शहर के पुनरुद्धार, यानी कि उसका जो पुनरुद्धार होता है उसके साथ साथ इतालवी वास्तुकला भी विकसित हुई। कैसे हुई देखिए, रोम के खंडहरों को पुरातत्वविदों के द्वारा सावधानीपूर्वक खुदाई की गई थी। इसने वास्तुकला में एक नई शैली को प्रेरित किया, शाही रोमन शैली का पुनरुद्धार, जिसे अब शास्त्रीय कहा जाता है। यानी कि रोम के जो खंडहर थे उसको पुरातत्वविदों के द्वारा सावधानीपूर्वक उनकी खुदाई की गई। इस खुदाई के दौरान इसने वास्तुकला में एक नई शैली को प्रेरित किया। वो शैली कौन सी थी? शाही रोमन शैली का पुनरुद्धार, शाही रोमन शैली, जिसे अब कहा जाता है शास्त्रीय शैली के नाम से, ठीक है। तो हुआ यूँ कि पंद्रहवीं शताब्दी में रोम नगर को अत्यंत भव्य रूप से बनाया गया। यहाँ अनेक भव्य भवनों व इमारतों का निर्माण किया जा रहा था। यानी कि पंद्रहवीं शताब्दी में जो रोम था वहाँ वहाँ पे क्या किया जा रहा था कि नगरों को अत्यंत भव्य रूप से बनाया जा रहा था, ठीक है। जहाँ पे अनेक भव्य भवनों को बनाया गया था, अनेक जो इमारतें थी उनका निर्माण करवाया गया था, ठीक है। वहीं इटली की अगर हम बात करें, ठीक है, तो अभी हम इटली की बात कर रहे हैं बेसिकली। तो इटली में क्या था, इटली की वास्तुकला को प्रारूप, इसलिए इटली की वास्तुकला के प्रारूप में हमें गिरजाघर, राजमहल और किलों के रूप में दिखाई देते हैं। तो रोम में क्या है, ये हमें क्या दिखाई देते हैं, भव्य इमारतें, भवनें। लेकिन वहीं इटली की हम बात करें तो इटली में हमें बड़े-बड़े गिरजाघर, राजमहल और किले दिखाई देते हैं। फिर है इटली की वास्तुकला की शैली को शास्त्रीय शैली कहा जाता है। शास्त्रीय वास्तुकारों ने इमारतों को चित्रों, मूर्तियों और विभिन्न प्रकार की आकृतियों से सुसज्जित किया है। यानी कि देखिए, इटली की जो वास्तुकला है उसे शास्त्रीय शैली के नाम से कहा जा, जाना जाता है। तो शास्त्रीय शैली इस नाम से जाना जाता है क्योंकि उनकी इमारतों में चित्र, मूर्तियाँ और विभिन्न प्रकार की आकृतियों से उसे बनाया जाता है, ठीक है। इटली की वास्तुकला की विशेषता के रूप में हमें भव्य गोलाकार गुंबद, भवनों की भीतरी सजावट, गोल मेहराबदार दरवाजे आदि दिखाई देते हैं। यानी कि इटली के वास्तुकला के जो हर एक भवन है उसकी महत्वपूर्ण जो आ, मतलब कि विशिष्टता है वो ये है गोलाकार गुंबद, भवनों की भीतरी सजावट और गोल मेहर गोल मेहराबदार दरवाजे, ठीक है।
तो ये था। तो इटली की वास्तुकला के बारे में आप एक बार सारे पॉइंट दोबारा से देख लीजिए, ठीक है। इटली इटली की वास्तुकला को शास्त्रीय वास्तुकला जा, कहा जाता है। इटली की वास्तुकला में हमें गिरजाघर, राजमहल और किलों के रूप में दिखाई देते हैं। इटली की वास्तुकला की शैली को शास्त्रीय शैली कहा जाता है क्योंकि इसमें इमारतों में चित्रों, मूर्तियों, विभिन्न प्रकार की आकृतियों को सुसज्जित किया जाता है। और इसकी विशिष्टता हमें इस बात से पता चलती है कि इसमें हर एक जो इमारत होती है उसमें गोलाकार गुंबद, भवनों की भीतरी सजावट और गोल मेहराबदार दरवाजे आदि होते थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस्लामी वास्तुकला की, ठीक है। तो अभी हमने बात की थी इटली की वास्तुकला की, अब हम बात करते हैं इस्लामी वास्तुकला की। तो देखिए इस्लामी वास्तुकला में पहला पॉइंट, इस्लामी वास्तुकला ने इमारतों, भवनों व मस्जिदों की सजावट के लिए ज्यामितीय नक्शे और पत्थर में पच्चीकारी के काम का सहारा लिया। यानी कि इस्लामी वास्तुकला ने, जो इस्लामी वास्तुकला है उसके तहत इमारतों और भवनों व मस्जिदों के सजावट के लिए ज्यामितीय नक्शे और पत्थर में पच्चीकारी का काम लिया। यानी कि ये ज्यामितीय रूप से अपनी वास्तु जो इमारतें हैं उसको बनाया करते थे। धार्मिक इमारतें इस्लामी वास्तुकला का सबसे बड़ा प्रतीक थी। यानी कि जो धार्मिक इमारतें हैं वो इस्लामी वास्तुकला का सबसे बड़ा प्रतीक थी। और इस्लामी वास्तुकला इस काल में अपनी चरम सीमा पे थी। किस काल में? जब ये शुरुआत हुई थी उस दौरान, ठीक है। तो देखिए इसमें किस तरह से हम जानेंगे इस्लामी वास्तुकला है। तो देखिए स्पेन से लेकर मध्य एशिया तक की मस्जिदें, तीर्थ स्थलों और मकबरों में एक ही मूल डिजाइन, मेहराब, गुंबद, मीनारें और खुले आंगन दिखाई दिए और मुसलमानों की आध्यात्मिक और व्यवहारिक ज़रूरतों को व्यक्त किया है। यानी कि स्पेन से लेकर मध्य एशिया तक की जितनी भी इस्लामिक मस्जिदें हैं, ठीक है, जितनी भी इस्लाम की मस्जिदें हैं, तीर्थ स्थल हैं और मकबरे हैं, इसमें एक ही मूल डिज़ाइन है। वो क्या है? मेहराब, गुंबद, मीनारें और उनके खुले हुए आंगन, जो कि हमें मुसलमानों की आध्यात्मिकता और व्यावहारिक ज़रूरतों की ओर इशारा करते हैं, ठीक है। फिर है विशाल भवनों में बल्ब के आकार के जैसे गुंबद होते थे, छोटी छोटी मीनारें होती थी, घोड़ों के खोरों के आकार के मेहराब होते थे, मरोड़दार यानी कि घुमावदार खंभे आश्चर्यचकित कर देने वाले होते थे। यानी कि इनके भवनों की क्या क्या विशेषताएं होती थी वो देखिए। विशाल भवनों में बल्ब के आकार के आकार के जैसे गुंबद होते थे, उन भवनों के अंदर छोटी छोटी मीनारें होती थी, घोड़ों के खुरों के आकार के मेहराब होते थे, घुमावदार खंभे होते थे जो कि आश्चर्यचकित करने वाले होते थे। ऊंची मीनारें और खुले आंगनों का प्रयोग हमें इस्लामी वास्तुकला के भवनों में नजर आता है। यानी कि ऊंची मीनारें और खुले आंगनों का प्रयोग हमें इस्लामी वास्तुकला के भवनों में नज़र आता है, ठीक है। तो इस्लामी वास्तुकला के बारे में आपको क्या पता चला? इस्लामी वास्तुकला ने इमारतें, भवनों व मस्जिदों की सजावट के लिए ज्यामितीय नक्शे का ज्यामितीय नक्शे का सहारा लिया। धार्मिक इमारतें इस्लामी वास्तुकला की सबसे बड़ी प्रतीक थी, ठीक है। स्पेन से लेकर मध्य एशिया तक की जो मस्जिदें, तीर्थ स्थल और मकबरे थे, ये एक ही मूल के थे। इसमें मेहराब, इसमें क्या क्या होते थे? मेहराब, गुम्बदें, मीनार और उनके खुले आंगन दिखाई देते जो कि मुसलमानों की आध्यात्मिकता और व्यवहारिक ज़रूरतों को व्यक्त करता है। ठीक है, विशाल भवनों में, विशाल भवनों की उनकी विशेषताएं होती थी कि बल्ब के आकार जैसे गुंबद होते थे, छोटी मीनारें, घोड़ों के खुरों के आकार के मेहराब होते थे, घुमावदार व घुमावदार खंभे होते थे जो कि आश्चर्यचकित करने वाले होते थे, और ऊंची मीनारें, खुले आंगनों का प्रयोग इस्लामी वास्तुकला के भवनों में हमें नज़र आती है। ठीक है, तो आज की वीडियो हमारी यहाँ पे ख़त्म होती है और ये चैप्टर भी यहाँ पे ख़त्म होता है। लेकिन वीडियो एंड करने से पहले आज की इस वीडियो का जितने भी टॉपिक हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको पता चल गया होगा कि आपका जो चैप्टर है वो किस तरह से ख़त्म हुआ है। एक तो सोलहवीं शताब्दी के दौरान जो महिलाओं की स्थिति थी उसके बारे में, इटली और रोम, इटली और इस्लामी वास्तुकला के बारे में। ठीक है, तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना, ताकि उन्हें भी पता चल सके कि उनका चैप्टर सेवन कैसा आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद। Jai Hind, वंदे मातरम।